यहाँ पे एक bus stand की बात हो रही है Bangalore में। दो जगह है, एक Malleswaram और एक यशवंतपुर। कह रहा है अगर Malleswaram दो टिकट्स लेते हैं और यशवंतपुर थ्री, तो टोटल कॉस्ट इतनी बैठती है। ऐसी एक और इक्वेशन है। मुझे निकालना क्या है? मुझे निकालना है fare of bus stand Malleswaram और यशवंतपुर के लिए। मैं मान लेता हूँ मलेश्वर जाने के लिए रुपीज़ एक्स लगते हैं, यशवंतपुर जाने के लिए रुपीज़ वाई। तो अगर दो टिकट्स Malleswaram, तीन टिकट्स यशवंतपुर की है, तो ये होगा two x plus three y equal to forty six. ऐसे ही थ्री टिकट्स Malleswaram, फाइव यशवंतपुर की है, तो three x plus five y equal to seventy four. ये मेरी दो इक्वेशन आएंगी, फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन। इनको सॉल्व करना है और ये वाला क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे, कौन सा वाला मेथड है वो भूल गया मैं, अरे वो क्रिस क्रॉस वाला, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, उससे सॉल्व करेंगे, ठीक है। और फिर फाइनली एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है, तो लिख लेते हैं पहले तो। Price of one ticket Malleswaram के लिए रुपीज़ एक्स है और अगेन यशवंतपुर के लिए रुपीज़ वाई है। गिवन है दो टिकट्स Malleswaram, थ्री यशवंतपुर, तो कॉस्ट है रुपीज़ फोर्टी सिक्स। तो अगर टेबल बनाऊँ कुछ ऐसे, Malleswaram का प्राइस एक्स, यशवंतपुर का वाई, इसकी टू थी, इसकी थ्री, तो क्या हो जाएगा कॉस्ट टू एक्स और इसका थ्री वाई, तो two x plus three y, ये फोर्टी सिक्स है। Similarly three Malleswaram, five Yeshwantpur, तो ये हो जाएगा three into x, five into y, three x plus five y equal to seventy four. ये फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन है, इनको सॉल्व करना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से, ठीक है। सबसे पहली बात तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में राइट साइड में इक्वल टू जीरो आता है, ओके। तो मैं क्या करता हूँ, इसको लिखता हूँ two x plus three y minus forty six equal to zero, three x plus five y minus seventy four equal to zero, ठीक है। सबसे पहला काम तो यही कर लेते हैं। तो ये मैंने कुछ ऐसे लिख लिया, ठीक है। अगला स्टेप होता है इसका बहुत इंपॉर्टेंट, जो भी x, y और कांस्टेंट नंबर है उसको मैं लिख लेता हूँ ऐसे, two by three, three by five minus forty six by minus seventy four, ठीक है, डिवाइड नहीं था ये, ओके। अब क्या करेंगे, x वाले के केस में जो x की टू और थ्री है उसको भूल जाता हूँ, थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करता हूँ, फाइव को सॉरी थ्री को माइनस सेवेंटी फोर से, फाइव को माइनस फोर्टी सिक्स से, तो ये आएगा three into minus seventy four minus five into minus forty six minus forty six, ठीक है।
अब इसे सॉल्व करने के लिए पहले तो मैं नंबर्स को लिख लेता हूँ। तो टू थ्री थ्री फाइव और minus forty six minus seventy four, ठीक है। पहले x का देखते हैं। X के लिए ये x के नीचे था, ये y और ये कांस्टेंट। तो x के लिए x वाली चीज़ें भूल जाओ, थ्री को मल्टीप्लाई करो माइनस सेवेंटी फोर से, फाइव को माइनस फोर्टी सिक्स से, तो ये आएगा x three into minus seventy four minus five into minus forty six, ठीक है। तो x से ये डिवाइड होगा। फिर y के लिए, y के लिए y वाला भूल जाओ, तो ये भूल जाऊंगा अगर, तो ये होगा टू माइनस सेवेंटी फोर से थ्री माइनस फोर्टी सिक्स से, तो y two into minus seventy four minus three into minus forty six, ठीक है, फोर्टी सिक्स। और एक कांस्टेंट की टर्म भी है तो उसे भी लिखना है, तो उसको भी लिखते हैं। अब कांस्टेंट के लिए कांस्टेंट वाली चीज़ें भूल जाता हूँ, टू को फाइव से मल्टीप्लाई करता हूँ, थ्री को थ्री से, तो कांस्टेंट के लिए न्यूमरेटर में वन आता है, ठीक है, two into five minus three into three, कुछ ऐसे। फिर ये जो इक्वेशन है x equal to y equal to one by equal to, इन दोनों को इनको सॉल्व करना है और फिर देखते हैं क्या होगा, ठीक है। अब मैं इसको नॉर्मली लिखता हूँ, तो पहले तो इसको ऐसे लिख लिया, ठीक है। अब आपने नोटिस करा होगा y के टर्म में, तो ये x था, ये y था, ये कांस्टेंट था, तो y के टर्म में ये वाला गायब हो जाएगा। टू को इससे मल्टीप्लाई करूंगा माइनस सेवेंटी फोर से, थ्री को इससे। पर यार ये दिखाना अलग से इमेज है ना, बड़ा कंफ्यूजिंग हो जाएगा तीनों को एक साथ, तो इसीलिए मैं बगल में ये टू और थ्री दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि ये दिखाने के लिए टू और माइनस सेवेंटी फोर, थ्री और माइनस फोर्टी सिक्स का मैं ऐसे दिखा दूँ, ठीक है, ओके। अच्छा, इसमें ना एक और चीज़ भी है, चलो पहले देख लेते हैं। पहले x का देखते हैं। x के केस में three minus seventy four, five minus forty six, तो ये कुछ ऐसे। Y के केस में three minus forty six, two minus seventy four ऐसे जाएगा। ये थोड़ा सा डिफरेंट है जो आपने अभी देखा था, ठीक है। अगर हम जो नॉर्मल है उससे उसके हिसाब से चलें तो two by three, three by five minus forty six by minus seventy four. मैंने आपको कहा ये ये वाले चीज़ हटा के ये मल्टीप्लाई कर दो, two into minus seventy four, three into minus forty six. लेकिन ये उल्टा है, ध्यान रखो, यहाँ पे एक माइनस का साइन उल्टा आ गया, तभी आप ये वाला मेथड फॉलो ना करना, आप ये वाला देखना बस, ठीक है। आई अगेन रीइटरेट, अगर आपको अब ये करने के लिए पहले जो x से मल्टीप्लाइड नंबर है वो लिखता हूँ, टू थ्री, Y से मल्टीप्लाई नंबर है वो लिखता हूँ थ्री फाइव, कांस्टेंट नंबर लिखता हूँ minus forty six minus seventy four, और जो x वाले नंबर है उनको रिपीट भी कर देता हूँ टू और थ्री, ठीक है। अब अच्छा पहले तो ऊपर लिख लेता हूँ मैं क्या क्या है ये। ये मेरा x था, ये मेरा y, ये मेरा कांस्टेंट है और ये मेरा x है, है ना। ओके, अब x के लिए मैं x वाला ये गायब करता हूँ तो यहाँ से ये भी गायब हो जाएगा। मैं हमेशा राइट साइड मूव करता हूँ तो y और कांस्टेंट मेरे मल्टीप्लाई होंगे, three into minus seventy four, five into minus forty six, और इसको मैं लिखूंगा ऐसे x divide by three into minus seventy four minus five into minus forty six, ठीक है। अब y के लिए मैं y वाला गायब करता हूं। अब कॉमन मिस्टेक, सबसे इंपॉर्टेंट मिस्टेक होती है कि आप टू को माइनस सेवेंटी फोर से थ्री को माइनस फोर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करते हो, पर ऐसा नहीं करना है, आपको हमेशा राइट साइड जाना है। तो जब भी ऐसा हो तो आप यहाँ पे ये मल्टीप्लाई करो, y को गायब तो करना ही है, पर यहाँ पे ये कांस्टेंट और x को लिखो, minus forty six into three minus seventy four into two. तो मैं यहाँ पे लिखूंगा y divide by minus forty six into three minus minus seventy four into two, ठीक है। यहाँ पे ऐसे करा, अगर मैं ये वाला करता हूँ, मान लेते हैं अज्यूमिंग, मैं कलर चेंज करता हूँ पेन का, अज्यूम करते हैं कि मैं यहाँ पे टू को माइनस सेवेंटी फोर से थ्री को माइनस फोर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करता हूँ, तो मेरा कैसे दिखेगा ये, y two into minus seventy four minus three into minus forty six. आप देख रहे हो एक माइनस का साइन आ रहा है, यहाँ पे उल्टा है, यहाँ पे two into minus seventy four बाद में है, पहले नहीं है। तो अगर आप ऐसा कर रहे हो ना, ठीक है, वैसे तो आप ना करो, अगर आप कर रहे हो तो एक माइनस का साइन डाल देना ऊपर, ठीक है। वैसे आई वुड अवॉइड दिस, आप ये वाला ग्रीन वाला मेथड फॉलो करो, ओके। अब बचा कांस्टेंट, कांस्टेंट के लिए अगर मैं ये गायब करूं, फिर x को तो मैं किसी और से मल्टीप्लाई कर नहीं सकता हूँ। हाँ, मैं ये लिख सकता हूँ कि यहाँ पे y लिख के थ्री फाइव लिख के, क्योंकि मैं राइट साइड जा रहा हूँ तो ऐसे मल्टीप्लाई करूँ, two into five three into three, ऐसे भी कर सकते हो, या तो यहाँ पे two into five three into three कर दो, आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। तो कांस्टेंट के लिए ऊपर आता है वन और नीचे आएगा two into five minus three into three. ध्यान रखना हमेशा राइट साइड जाते हैं तभी इसको रिपीट करवाया है, ठीक है। तो फाइनली ये इक्वेशन आती है, इसको सॉल्व करके मेरा आंसर आ जाएगा, ओके।
अब इसे हटाते हैं और मैं नॉर्मली करता हूँ इसको। पहले तो मैंने नंबर्स लिख दिए, फिर मैं टू और थ्री जो एक्स वाली टर्म है उसको रिपीट करता हूँ। तो ये मेरा एक्स वाली टर्म, ये वाई वाली, ये जेड, ये कांस्टेंट वाली, सॉरी एक्स वाई जेड याद आ रहा है, और ये एक्स वाली, ठीक है। एक्स के केस में वाई और कांस्टेंट ये भूल के वाई और कांस्टेंट मल्टीप्लाई होते हैं, तो three into five, four into minus sixteen, minus sorry three into minus seventy four, five into minus forty six. फिर एक्स के केस में, फिर वाई के केस में, वाई के केस में फिर मैं ये वाला भूल जाता हूँ, ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे, minus forty six into three, minus seventy four into two, ठीक है। ध्यान रखो राइट साइड जाते हैं, इसलिए वाई के केस में राइट साइड गए। और कांस्टेंट के केस में तो कांस्टेंट में मेरा ये घट जाएगा, तो टू थ्री थ्री फाइव यहाँ लिख दो, इसको two into five three into three कर दो, या यहाँ पे two into five three into three कर दो, एक ही बात है। तो ये कुछ ऐसे, इसको सॉल्व करते हैं तो ये कुछ ऐसे आता है। अब मैं x बाय एट को कंपेयर करता हूँ वन बाय वन से, y बाय टेन को कंपेयर करता हूँ वन बाय वन से, कुछ ऐसे। तो x आता है एट, ऐसे ही y आता है टेन। आंसर अभी खत्म नहीं हुआ, आंसर खत्म होगा जब लिखोगे कि फेयर टू Malleswaram है रुपीज एट, रुपीज एट, और यशवंतपुर का फेयर है रुपीज टेन, ठीक है। ये मेरा फाइनल आंसर है, ओके।